नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खास पेशकश। आज की खास पेशकश में हम बात करने पहुंचे हैं गोपाल राय से। गोपाल राय जो दिल्ली सरकार में एक अहम चेहरा हैं, पर्यावरण से लेकर बाकी अहम विभाग इनके पास हैं और उससे भी बड़ी बात ये कि इनकी जो राजनीतिक पृष्ठभूमि है वह Uttar Pradesh से आती है। गोपाल, NewsClick में आपका स्वागत है।
शुक्रिया।
आ, सबसे पहले हम बात करेंगे आपके प्रिय विषय की, जिस पर इन दिनों आ, केंद्र से लेकर आ, Supreme Court हर जगह चर्चा है, दिल्ली वासी, देश विदेश सब जगह चर्चा है प्रदूषण की। तो आ, इस पे जो सारा का सारा जोर है, आप जिस तरह से देख रहे हैं और सारी जो रस्साकसी है वो आपके और केंद्र के बीच चल रही है प्रदूषण को लेकर, कैसे दिल्ली वासियों को राहत मिलेगी इस प्रदूषण पे? क्योंकि ये एक तकरीबन हर साल का एक फिनोमिना है कि दिल्ली का दम घुटता है, दिल्ली का पर्यावरण बहुत ख़राब हो जाता है।
दिल्ली के अंदर जो प्रदूषण हम दिल्ली वाले जो झेलते हैं, इसका दो हिस्सा है। एक है जो दिल्ली के अंदर से पैदा होता है, दिल्ली के अंदर जो गाड़ियाँ चलती हैं उससे पोल्यूशन पैदा होता है, दिल्ली के अंदर जो कंस्ट्रक्शन होता है, धूल उड़ती है उससे पोल्यूशन होता है, दिल्ली के अंदर जो बायोमास बर्निंग होती है, कूड़े जलते हैं जगह जगह, उससे पोल्यूशन होता है, घरों में से जो गैस निकलती है उससे पोल्यूशन होता है। ये दिल्ली के सोर्स हैं जिससे दिल्ली का प्रदूषण होता है। दूसरा है दिल्ली के बाहर का पोल्यूशन जो दिल्ली को आकर के इफ़ेक्ट करता है। अभी जो केंद्र सरकार की जो एजेंसी है उसके जो डेटा को एनालिसिस किया है CSE ने, उस centre for science and environment काफ़ी जानी मानी संस्था है, उन्होंने 24 अक्टूबर से और 8 नवंबर तक का 15 दिन का स्टडी किया, केस स्टडी।
environment,
वो स्टडी ये कहती है कि जो दिल्ली के अंदर पोल्यूशन है उसमें 30% दिल्ली के लोगों के द्वारा पैदा किया हुआ पोल्यूशन है, 70% जो पोल्यूशन है वो बाहर से आता है। उस 70% में भी जो उनका जो एनालिसिस है कि करीब जो पराली का पोल्यूशन है वो उस एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है जो टाइम बीइंग होता है। लेकिन दिल्ली एनसीआर का जो पूरा एरिया है वहाँ जिस तरह से ईंट भट्ठे चल रहे हैं, जिस तरह से जो कोयला से संयंत्र चल रहे हैं, जिस तरह से वहाँ पर कंस्ट्रक्शन हो रहा है, जिस तरह से वहाँ डीजल की गाड़ियाँ चलती हैं, दिल्ली के अंदर तो सारी सीएनजी बसें चलती हैं, तो उनका भी इम्पैक्ट दिल्ली के अंदर पड़ता है।
इस समय जो सेंट्रल विस्ता का काम चल रहा है, जो नई पार्लियामेंट बन रही है, प्रधानमंत्री का जो नया घर बन रहा है, उसके लिए जो बड़े पैमाने पे पेड़ काटे गए, जो पूरा का पूरा दिल्ली इस समय तहस नहस दिखाई देती है। मुझे बहुत गहरी चिंता होती है कि जब भी हम प्रदूषण पे बात करते हैं आ, मैं यमुना पार के इलाके से आती हूँ, वहाँ पर रोज़ रात में ट्रकों में मिट्टी आती है, गिराई जाती है। इसकी चर्चा कहीं नहीं हो रही कि ये जो सेंट्रल विस्ता का काम चल रहा है, इस पे ना कोई सरकार बोल रही है, ना Supreme Court बोल रहा है।
जो सेंट्रल विस्टा की आप बात कर रहे हो या ऐसे और जो प्रोजेक्ट हैं, हमने ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी हम लेकर आए हैं। ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी क्या है? पहले पेड़ कटते थे, पेड़ कटते थे तो उसके एवज में दस पौधे लगाने होते थे। अब क्या है कि अब जो हम नई पॉलिसी जो लेके आए हैं कि जो पूरे पेड़ हैं उन पेड़ों को ही पूरा ट्रांसप्लांट किया जाता है। तो कोई भी एजेंसी हो, चाहे वो सेंट्रल विस्टा हो या ऐसी कोई भी एजेंसी हो, वो दिल्ली सरकार के पास जब परमिशन के लिए आती है तो उससे पहले पूरा अपना प्रोजेक्ट सबमिट करना पड़ता है कि इन पेड़ों को हटा करके कहाँ पर वो लगाएंगे। तो वो पेड़, उसके लिए हमने पूरी एक एजेंसी, एजेंसियों का एक पैनल बनाया है जिसके माध्यम से ट्रांसप्लांटेशन का काम करना पड़ता है उनको, सेंट्रल विस्टा को करना है। कुछ जो पेड़ ऐसे हैं जिनको जो दोबारा रिवाइव नहीं हो सकते, उनको फिर कटिंग करनी होती है और उसके जगह वो पेड़ लगाए जाते हैं। तो सेंट्रल विस्टा हो चाहे ऐसे कितने भी प्रोजेक्ट हों, जो भी बीस हज़ार के स्क्वायर मीटर से ऊपर के प्रोजेक्ट हैं, उनके लिए हमने चौदह मानक बनाए और सबको फॉलो करना होता है।
इसके अलावा सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पर कारों को और आपके और केंद्र के बीच बसों को लेकर है कि भाई जो परिवहन है, सार्वजनिक परिवहन है, इसको कैसे बढ़ावा मिले, क्योंकि कारें तो सबसे अधिक दिल्ली में हैं।
दिल्ली में डीजल पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं होता है, सीएनजी पे काम करता है। अब हम उसे इलेक्ट्रिक में आगे ले जाने के लिए प्लान कर रहे हैं और आगे आगामी कुछ दिनों में इलेक्ट्रिक बसों का भी खेप आना शुरू होगा। जो सीएनजी बसें हैं उनके लिए भी ऑलरेडी हम वर्क कर रहे हैं। कुछ कुछ दिक्कतें वो रुकावटें आती रहती हैं, लेकिन कि वो चीज़ें ना हों, लेकिन उससे भी फाइट करके उनको भी चीज़ों को आगे बढ़ाने पे हम काम कर रहे हैं सीएनजी बसों के लिए भी। लेकिन अब हम लोगों को लगता है कि दिल्ली के अंदर हम धीरे धीरे इलेक्ट्रिक बस की तरफ शिफ्ट करें। दूसरा, जो प्राइवेट गाड़ियां हैं, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो जाने से लोग अपनी प्राइवेट गाड़ी छोड़ देंगे, ऐसा सोचना उतना सही नहीं है, क्योंकि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट और प्राइवेट गाड़ियों का के बीच में जो गैप है वो केवल सुविधा असुविधा का नहीं है, लोगों के लिए एक अपने मतलब पहचान का भी प्रश्न है वो। इसलिए अभी जो दूसरी कोशिश हम कर रहे हैं कि उसका भी समाधान किया जाए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ाने के साथ साथ कि ई व्हीकल को प्रमोट हम कर रहे हैं। ई व्हीकल पॉलिसी हम लेकर के इसलिए आए हैं और उसका परिणाम भी दिख रहा है। लगभग लगभग दिल्ली के अंदर करीब सेवन परसेंट जो नई गाड़ियां आई हैं, सेवन परसेंट लोगों ने ई व्हीकल को ख़रीदा है। तो उनको हम सब्सिडी पैसे भी दे रहे हैं, सब्सिडी दे रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं, उनको सुविधा दे रहे हैं, चार्जिंग स्टेशन का नेटवर्क खड़ा कर रहे हैं कि धीरे धीरे प्राइवेट व्हीकल रहेंगी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट आप कितना भी अच्छा कर देंगे तो वो इलेक्ट्रिक व्हीकल हो जिससे कि एक अस्थायी फ्यूचर का समाधान हो। ये जो पोल्यूशन का मैटर है ये राज्यों का मैटर नहीं है, ये एयर सेट का मैटर है।
तो अगर Punjab में कोई गतिविधि होती है उसका भी इम्पैक्ट दिल्ली में पड़ता है, और अगर हरियाणा में कोई गतिविधि होती है उसका भी इम्पैक्ट दिल्ली में पड़ता है। तो एयर सेट का जो मसला है और जहाँ से 70 परसेंट पोल्यूशन का कंट्रीब्यूशन है, वो काम सेंटर गवर्नमेंट के पहलकदमी के बगैर सॉल्व नहीं हो सकता है। और इसलिए हम केंद्र सरकार से ये बार बार निवेदन करते हैं कि एक ज्वाइंट एक्शन प्लान बनाने की ज़रूरत है जिसको केंद्र सरकार कोऑर्डिनेट करे, और उस ज्वाइंट एक्शन प्लान के साथ साथ इम्प्लीमेंटेशन के लिए एक मॉनिटरिंग टीम की ज़रूरत है। और तीसरा, अगर कोई राज्य इम्प्लीमेंट नहीं करता है तो उस पर एक्शन होना चाहिए। जैसे अभी इमरजेंसी में कोर्ट के इंटरवेंशन के बाद अभी commission for air quality management बना है, उसने कहा कि भाई स्कूल कॉलेज बंद किए जाएं। यूपी गवर्नमेंट ने कहा नहीं, हम नहीं बंद करेंगे। तो अब उसके आगे आ, सारा सिस्टम खत्म हो जाता है कि उस पर एक्शन कौन लेगा। अभी वर्क फ्रॉम होम हमने दिल्ली सरकार ने शुरू किया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा जी हमारे ऑफिस में नहीं हो सकता। तो अब यहाँ पर ये बात आती है कि एक प्रूफ, एक एक सिस्टम बनना चाहिए और ज्वाइंट एक्शन प्लान से ही वो सत्तर परसेंट जो पोल्यूशन है उसको भी रिड्यूस किया जा सकता है। तीसरा जो फैक्टर है पराली का। पराली साल भर नहीं होती, पराली एक खास सीजन में होती है और वो जो सीजन होता है वो 15 अक्टूबर के बाद कटना शुरू होता है।
खास यही यही
इस बार चूंकि बारिश हो गई तो थोड़ा सा धान की कटाई लेट से हुई, तो पराली जलने की घटना जो है वो 2-3 तारीख से शुरू हुई। तो 15 दिन मौका, अगर आप देखो 15 से 20 दिन का ये पराली का समय होता है। इस पराली जलने के समय में अगर उत्तरी हवा चल गई तो फिर वो बहुत ज़्यादा मेजर रोल दिल्ली के अंदर, ये जो चादर आप देखते हो, और ख़ास तौर से ये दो चीज़ों का ज्वाइंट इम्पैक्ट होता है। Diwali के समय जो पटाखों का प्रदूषण है, तो पटाखे और पराली दोनों का ज्वाइंट वेंचर इस साल हुआ। पटाखे जले चार तारीख को, और चार तारीख को ही सबसे ज़्यादा पराली जलाने की घटना हुई। लगभग करीब पाँच हज़ार जगहों पर पराली उस दिन जली थी। दोनों ने मिल करके यहाँ पर एक चादर क्रिएट किया। दिल्ली की जो भौगोलिक बनावट है उसकी एक एक निगेटिव इम्पैक्ट ये है कि अगर तेज हवा नहीं चली, बारिश नहीं हुई, तो यहाँ स्मॉग आकर के जम जाता है, और वो ये जो ठहराव है वो फिर जो है उसको फिर हटाना, चाहे आप कुछ भी आप करते रहो, उसको काफ़ी कठिन काम हो जाता है, चैलेंज।
आइए थोड़ी सी बातचीत ज़रा राजनीति पे करते हैं, क्योंकि अभी तो जो टकराहट है वो आप कह रहे हैं कि नीतियों में ज़्यादा दिखाई नहीं दे रही, दिल्ली सरकार कर पा रही है भाजपा के तमाम रोड़े लगाने के बावजूद। आपको लगता है कि रोड़े ज़्यादा हैं या पहले से कम हुए हैं?
देखिए, सहयोगी स्थिति में हम कोशिश करते हैं, लेकिन ख़ास तौर से जो जिस तरह से दिल्ली के शक्तियों को लेकर के और पार्लियामेंट में जिस तरह से अमेंडमेंट किया गया और अमेंडमेंट के बाद जिस तरह से
एलजी के पास।
एलजी के पास शक्तियों को बढ़ाया गया, Supreme Court का जो निर्णय था उसको पलटा गया, तो निश्चित रूप से सिचुएशंस तो थोड़ी Supreme Court के निर्णय के बाद जो सिचुएशंस थोड़ी सी अनुकूल बनी थी उसमें तो थोड़ी दिक्कत आई है। और उसका वजह है कि उसमें मतलब कई चीज़ों में, न सिर्फ इसी में बल्कि जैसे डोर स्टेप डिलीवरी है, जिसके लिए हम राशन के लिए काम करना चाहते हैं कि भाई भ्रष्टाचार जो था, एक जिसको मिलना चाहिए उसको नहीं राशन मिलता है, बीच में इधर उधर चीज़ें जाती हैं, तो उन सब चीज़ों में रुकावटें तो अभी आ ही रही हैं। और लेकिन अब धीरे धीरे हम लोगों ने भी अब इतने दिनों में इस चीज़ को सीखा है कि भाई इन्हीं सिचुएशंस में कितना मैक्सिमम कर सकते हैं, हम उस अप्रोच के साथ काम कर रहे हैं।
क्या इसी वजह से आप लोग बाकी राज्यों में जो चुनाव होने जा रहे हैं यहाँ पर भी अपना काफ़ी विस्तार करने की योजना है? पांच राज्यों में जो चुनाव हैं इनमें सबसे ज़्यादा आशा आम आदमी पार्टी को कहाँ लगती है?
नहीं देखिए, अभी पांच राज्यों में जो चुनाव है उसमें चार राज्यों में आम आदमी पार्टी अपने उम्मीदवार जो है खड़े कर रही है। उसमें निश्चित रूप से जो Punjab है, Punjab में हम अपोजिशन की पार्टी हैं, Punjab में लोग एक बदलाव चाहते हैं, तो Punjab में हम काम कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि भाई वहाँ जो लोगों की इच्छा है एक बदलाव की, उसे जो है एक मूर्त रूप दिया जाए।
लेकिन कांग्रेस ने तो अपना मुख्यमंत्री बदल दिया है, तो बदलाव की इच्छा तो थोड़ी कम हो गई होगी।
अब कांग्रेस कोशिश कर रही है, लेकिन कांग्रेस क्या है कि एक तो पाँच साल में जो उन्होंने वादे किए थे कांग्रेस ने, वो एक भी वादा वो पूरा नहीं कर पाए। दूसरी चीज़ कि उनके अंदर जिस तरह से कांग्रेस आज खंड खंड विखंडित है वहाँ पर, मतलब मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री अलग हैं, जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वो अलग हैं, जो उनके अध्यक्ष हैं वो अलग हैं। तो आज कांग्रेस को, नए मुख्यमंत्री को अपने अंदर की के लिए फाइट करना पड़ रहा है कि लीडर कौन होगा।
क्या आपको लगता है कि किसान आंदोलन जो दिल्ली के बॉर्डर में चला उससे भी आपको फ़ायदा होगा?
नहीं, किसानों के अंदर निश्चित रूप से किसानों के अंदर भी एक बदलाव की इच्छा है और Punjab में, में सभी लोग मिलके बदलाव चाहते हैं।
तो एक Punjab राज्य हुआ, बाकी जो चार राज्य हैं, तीन राज्य
नहीं, जिस तरह से Goa है, Goa में हम पिछली बार चुनाव लड़े थे और इस बार दूसरी बार वहाँ लड़ रहे हैं, तो वहाँ पर भी लोग बदलाव के लिए खड़े हो रहे हैं। क्योंकि पिछली बार BJP को लोगों ने उतनी सीटें नहीं दी थी, लेकिन सरकार बहुमत नहीं थी। लोगों ने कांग्रेस को वोट दिया। कांग्रेस के ज़्यादातर जितने विधायक थे वो सब BJP में चले गए। तो अब वहाँ लोगों को ये है कि अगर हम कांग्रेस को आज वोट वहाँ करें भी तो कल ये BJP में चले जाएंगे, इसकी क्या गारंटी है। तो इसलिए लोग चाहते हैं कि एक बदलाव हो और उसमें आम आदमी पार्टी एक वहाँ उनके विकल्प के रूप में दिख रही है। Uttrakhand के अंदर हम मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं, पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं Uttrakhand और Uttar Pradesh के अंदर, और उन दोनों जगहों पर हम कोशिश कर रहे हैं कि जो एक नई राजनीति के लिए नए एक जो काम का हमने एक राजनीति शुरू की दिल्ली के अंदर, उसको लेकर के वहाँ हम काम कर रहे हैं।
दोनों ही जगह, खासतौर से Uttar Pradesh में, आपकी, आपका जो चुनाव प्रचार है और भाजपा का चुनाव प्रचार है, दोनों अयोध्या केंद्रित है। यहाँ पे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी ayodhya yatra की घोषणा करते हैं कि वो फैसिलिटेट करेंगे। वहाँ पे सारी राजनीति राम या धर्म के आधार पर है, तो कैसे फ़र्क है या फ़र्क नहीं है?
नहीं, दोनों में बहुत फ़र्क है, ज़मीन आसमान का। देखिए, दिल्ली के अंदर हमने पिछली बार जब हमारी सरकार थी, धार्मिक होना और धर्म के राज नाम पर नफरत की राजनीति करना, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इस देश की तासीर में अधिकतम लोग धार्मिक हैं, लेकिन वो नफरत, धर्म की नफरत की राजनीति नहीं करते। भारतीय जनता पार्टी ने जो भारत के अंदर भारतीय सभ्यता और संस्कृति की परंपरा के खिलाफ जो शुरू किया कि धर्म को एक नफरत की राजनीति में बदला, जिस जो इस देश के अंदर तोड़ने की तरफ जाती है। एक भारत का एक औसत आदमी धार्मिक है। जैसे दिल्ली के अंदर हमने तीर्थ यात्रा अभी नहीं शुरू किया, अयोध्या तो उसमें जुड़ा है। तीर्थ यात्रा के लिए हमने पिछली सरकार में योजना बनाई, जो सीनियर सिटीजन हैं, जो लोग कहीं जाना चाहते हैं, उनके बच्चे या उनके लोग वो कैपेबल नहीं हैं, तो उनको हम सहयोग करते हैं, लेकिन उससे नफरत नहीं है। वो धार्मिकता एक लोगों में एक सहयोग की भावना, एक दूसरे में कोऑपरेशन की भावना लेकर आती है। तो दोनों में ज़मीन आसमान का फर्क।
लेकिन एक धार्मिक होना अलग बात है, लेकिन स्टेट का धर्म के साथ एसोसिएट होना भी तो जो धर्मनिरपेक्ष राज्य की कल्पना है, जो हमारे संविधान की है, उसके विपरीत जाता है।
नहीं, किसी धर्म के साथ जुड़ना एकदम अलग बात है। एक व्यक्ति कहीं पर जाकर के धार्मिक स्थल पे अगर कहीं जाकर के दर्शन करता है
हाँ, वो तो आप कर सकते हैं, लेकिन आप, आप आपका जो स्टेट मशीनरी है अगर काम करने लगती है,
तो वो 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 कर सकता है। स्टेट मशीनरी किसी एक धर्म के साथ जुड़ती है तो वो दिक्कत की बात है। अगर तीर्थ यात्रा हो रही है और दिल्ली के अंदर के सभी नागरिकों को उनके जो आस्था के स्थान है सभी को अगर अवसर मिल रहा है तो वहां पर वो दूसरा प्रश्न पैदा होता है। अगर मान लीजिए कि हम स्टेट के अंदर अगर कोई नमाज करता है उसे नमाज का भी अवसर मिलता है, कोई मंदिर जाना चाहता है मंदिर का भी अवसर मिलता है, कोई गुरुद्वारे जाना चाहता है गुरुद्वारे का भी अवसर मिलता है, कोई चर्च जाना चाहता है चर्च को भी अवसर मिलता है। उसी डिग्निटी मान सम्मान के साथ ये अवसर मिलता है, ये हमारा संविधान गारंटी करता है। लेकिन जब आप किसी चीज़ को पक्षपात करते हो और उसके आधार पर दूसरे से नफरत की बात करते हो, ये बुनियादी तौर पर बहुत चेंज हो जाता है।
आपके हिसाब से आम आदमी पार्टी BJP की जो नफरत की राजनीति है उसका क्या काउंटर करेगी?
नहीं, BJP की नफरत की राजनीति का जो काउंटर है वो यही काउंटर है कि लोगों के अंदर मानवता की बात को विकसित करना, काम की राजनीति उसका काउंटर है। और दिल्ली के अंदर हमने वो किया। हम सभी राज्यों में अपने काम की जो राजनीति है उसी को लेकर के हम जा रहे हैं। हमारा वही एजेंडा है, चाहे वो बिजली का हो, पानी का हो, स्कूल का हो, अस्पताल का हो। और दिल्ली के अंदर भी उसको किया। दिल्ली के अंदर अगर आपको याद हो, ये जो इस बार का इलेक्शन हुआ, इस इलेक्शन में जिस तरह से यहाँ पर नफरत के आधार पर ध्रुवीकरण ध्रुवीकरण करने की कोशिश हुई, दिल्ली के अंदर जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सारी शक्तियां लगा दिया, अमित शाह जी मतलब गली गली यहाँ पर घूमते, शायद गुजरात में वो घूमते हो मुझे नहीं पता, लेकिन जिस तरह से दिल्ली में वो गली गली घूम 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 रहे थे और जिस तरह से मतलब उस समय एकदम आग उगला जा रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी दिल्ली के अंदर हमने अपने काम पे बात की और काम की राजनीति ने इस नफरत की राजनीति को कहीं ना कहीं परास्त किया और हम उसी मॉडल पे सब जगह काम कर रहे हैं।
चलिए देखते हैं कि चुनाव आ, की जो बिगुल बजा है वो किस तरफ बढ़ता है, किस तरफ से समीकरण बढ़ते हैं। और आपको भरोसा अपने काम पर है, भाजपा को भरोसा हिंदुत्व पे है, बाकी पार्टियों के अलग अलग कार्ड्स हैं। तो हम अपनी बातचीत और निगाह इस पे बनाए रखेंगे। NewsClick से बात करने के लिए शुक्रिया।